नमस्कार, मैं हूँ शोभना गोस्वामी और आप देख रहे हैं लाइव खबर। यूपी के संभल में रिश्वतखोरी का खेल थमने का नाम नहीं ले रहा है। इस बार तहसील के कानूनगो और लेखपाल पर रुपयों का लेन देन करते वीडियो वायरल हुआ है। रिश्वतखोरी का पूरा मामला यूपी के संभल जिले की सदर तहसील का है, जहां एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में दो लोग आपस में रुपयों का लेन देन कर रहे हैं और पास में ही कुछ लोग खड़े हैं। रुपयों का लेन देन करने वाले दोनों लोग तहसील के कानूनगो बताए जा रहे हैं, जबकि पास में खड़े लोग लेखपाल बताए जा रहे हैं। वीडियो वायरल होने के बाद तहसील प्रशासन में हड़कंप मच गया है। मामला संज्ञान में आने पर एसडीएम संभल दीपेंद्र यादव ने आनन फानन में दोनों आरोपी कानूनगो को फिलहाल उनके पद से हटा दिया है और जांच तहसीलदार संभल को सौंप दी गई है। वहीं पास में खड़े लेखपाल के खिलाफ भी जांच बैठा दी गई है। एसडीएम ने बताया कि मामला संदिग्ध प्रतीत हो रहा है। फिलहाल जांच रिपोर्ट आने के बाद कोई एक्शन लिया जाएगा और आरोपी कानूनगो और लेखपाल के खिलाफ कठोर कार्रवाई भी की जाएगी। एक तरफ जहां उत्तर प्रदेश की योगी सरकार भ्रष्टाचार और रिश्वतखोरी में लिप्त अधिकारियों और कर्मचारियों के खिलाफ कार्रवाई कर रही है, वहीं संभल का तहसील प्रशासन को मुख्यमंत्री का डर बिल्कुल नहीं है। यही वजह है कि संभल में लगातार रिश्वतखोरी के मामले सामने आ रहे हैं। अब देखना यह होगा कि इस मामले में अधिकारी क्या कार्रवाई करते हैं।
अभी एक वीडियो वायरल हुआ है जो अभी संज्ञान में आया है, जिसमें दो कानूनगो साहब लोग मौजूद हैं और एक लेखपाल तहसील के मौजूद हैं, जिसमें कानूनगो चमन सिंह दूसरे कानूनगो सुरेंद्र शर्मा को कुछ पैसे दे रहे हैं। अभी प्रारंभिक पूछताछ की गई है, यदि वो लोग बता रहे हैं कि पट्टा आवंटन संबंधित कुछ धनराशि थी, लेकिन मामला संदिग्ध होने पर दोनों लोगों को उनके पद से हटा दिया गया है। कानूनगो लोगों को तहसीलदार साहब को जांच सौंपी गई है, दो दिन के अंतर्गत रिपोर्ट मांगी गई है और जांच होने के बाद जैसी रिपोर्ट प्राप्त होगी वैसे इसको कार्रवाई की जाएगी।
तो इसे संभल से हमारे संवाददाता सतीश सिंह की रिपोर्ट। देश और दुनिया जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए लाइव खबर। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।